क्या दोस्तों आप भी 8 Ball pool में से facebook account को अनलिंक करना चाहते हो? क्या आपको नहीं पता कि 8 Ball pool में facebook account को कैसे अनलिंक किया जाता है? तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे facebook account को 8 Ball pool से अलग कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप इस चैनल पर नए आते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना, ताकि हम जो भी वीडियोस डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत मिल सके। दोस्तों 8 Ball pool को facebook से अनलिंक करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अपना 8 Ball pool का गेम ओपन करना पड़ेगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमने 8 Ball pool का गेम ओपन कर दिया है और ये थोड़ी सी लोडिंग ले रहा है। लोडिंग लेने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको सबसे नीचे एक सेटिंग का आइकॉन मिलेगा, तो आपको सिंपल से सेटिंग के आइकॉन के ऊपर क्लिक कर देना है। सेटिंग के आइकॉन के ऊपर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो अभी हमारा 8 Ball pool का account facebook से link है। अभी इसे अनलिंक करने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर नीचे लॉग आउट का ऑप्शन आता है, सिंपल से आपको लॉग आउट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लॉग आउट के ऑप्शन पर क्लिक कर देने के बाद आपका facebook account और 8 Ball pool का account लॉग आउट हो जाएगा। अभी आपको क्या करना है, यहाँ से बैक आ जाना है, पूरी तरह से बैक आ जाएंगे हम। बैक आने के बाद अभी आपको अपना facebook account ओपन करना है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमने हमारा facebook account ओपन कर दिया है। facebook account ओपन करने के बाद इधर साइड को आपको थ्री लाइंस मिलेंगे, तो आपको सिंपल से इन थ्री लाइंस के ऊपर क्लिक कर देना है। इन थ्री लाइंस के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। तो आपको इधर नीचे थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद इधर नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग एंड प्राइवेसी का। आपको सिंपल से सेटिंग एंड प्राइवेसी के ऊपर क्लिक कर देना है। सेटिंग एंड प्राइवेसी के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो आपको इधर सबसे ऊपर एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग का, तो आपको सिंपल से सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। तो आपको इधर थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको इधर एक ऑप्शन मिलेगा ऐप एंड वेबसाइट का, तो आपको सिंपल से ऐप एंड वेबसाइट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही हमने एप्स एंड वेबसाइट के ऊपर क्लिक कर दिया तभी ये थोड़ी सी लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा और सबसे पहला ऑप्शन आपको मिलेगा log it in with Facebook, ठीक है। तो आपको सिंपल से इधर क्लिक कर देना है इसके ऊपर। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपने जितने भी एप्लीकेशन अपने facebook से link किए होंगे वो सारे के सारे यहाँ पर आ जाएंगे। अभी यहाँ पर हमने 8 Ball pool को भी link किया था तो ये भी हमें यहाँ पर दिखा रहा है। तो आपको अभी इसे remove करने के लिए क्या करना पड़ेगा, सिंपल से इसके आगे जो आइकॉन है उसके ऊपर क्लिक कर देना है। इधर क्लिक कर देने के बाद ऊपर आपके सामने remove का एक ऑप्शन आ जाएगा। आपको सिंपल से remove के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। remove के ऑप्शन पर क्लिक कर देने के बाद आपको अभी क्या करना है, इधर आल्सो delete ऑल पोस्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, तो इधर आपको चेक मार्क करना है और नीचे remove का ऑप्शन आएगा तो इसके ऊपर फिर से क्लिक कर देना है। remove के ऑप्शन पर क्लिक कर देने के बाद थोड़ी सी ये लोडिंग लेगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। लोडिंग लेने के बाद आपको इधर डन का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको सिंपल से डन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। डन के ऑप्शन पर क्लिक कर देने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी हमारा 8 ball pool का account यहाँ से remove हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप भी अपने 8 ball pool का account facebook से अनलिंक कर सकते हो।